बहुत सारे यूट्यूब पे आप वीडियो देखते होंगे कि अब कोरोना बहुत रफ्तार से आ रहा है और कहीं ना कहीं ये कोरोना आपके NEET 2023 को अफेक्ट कर सकता है। ये बात बिल्कुल सत्य है कि मैं खुद ही वर्किंग हूँ और मैं हॉस्पिटल जाता हूँ और वहाँ देख रहा हूँ कि जो आप डाटा अभी टेलीविज़न पे देख रहे हैं उससे कहीं ज़्यादा डाटा अभी हम देख पा रहे हैं कि कोरोना का रफ्तार बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। क्या वाकई ये कोरोना हमारे NEET को प्रभावित करेगा या नहीं कर करेगा, ये कुछ कहा नहीं जा सकता है। बट इतना तो श्योर है, कुछ अनुमानित तरीक़ों से अगर मैं अनुमान लगाऊं तो आपके NEET को ये इतना ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं कर पाएगा। क्यों नहीं कर पाएगा? क्योंकि कोरोना को पूरा फुल रूप में रफ्तार में आने में करीब करीब एक या डेढ़ या दो महीने लग सकते हैं, बट आपका NEET का एग्ज़ाम महज बीस पच्चीस दिन है। तो जैसे ही वो पीक पकड़ेगा तब तक आपका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो इसके चक्कर में मत पड़िए। बहुत सारे आप वीडियो देखते होंगे यूट्यूब पे कि कोरोना आपके NEET के एग्ज़ाम को Postpone कर सकता है, ये कर सकता है, वो कर सकता है, बट ये वाकई इतना ओरिजिनलिटी है या नहीं है वो कुछ कहा नहीं जा सकता। बट मेरे हिसाब से आपके NEET के एग्ज़ाम को कोई भी चीज़ ये कर नहीं पाएगा, कोरोना कुछ भी नहीं कर पाएगा, ठीक है। बट आने वाले समय का कुछ भी पता नहीं है, कर भी सकता है। तो बट अपने प्रिपरेशन को बिल्कुल फुल रफ्तार में करिए और मान के चलिए क्या कि हंड्रेड वन परसेंट मान के चलिए कि आपका NEET का एग्ज़ाम इसी इसी सात मई को होगा और इसी के हिसाब से आपको पढ़ना है, इसी के हिसाब से पढ़ना है कि सात तारीख को ही एग्ज़ाम है और वाकई सात तारीख को ही एग्ज़ाम है, ठीक है। आ, इसके पीछे और भी कारण है क्योंकि आ, पहले के दौर कुछ और था, अब का दौर कुछ और है। पहले हम लोग फुली वैक्सीनेट नहीं थे, पूर्ण रूप से हम वैक्सीनेट नहीं थे, है ना, बेसिक फैसिलिटी नहीं थी, ऑक्सीजन वगैरह की कमी थी। बट अब हम लोग पूर्ण रूप से उसके लिए लड़ने के लिए तैयार हैं। तो इतना भयानक रूप धारण कभी नहीं कर सकता, भले ये म्यूटेंट होके लोगों को स्प्रेड कर सकता है। अभी जो नया वेरिएंट है करीब अठारह से बीस लोगों को एक बार में इन्फेक्टेड कर सकता है, है ना। भले ही इसकी रफ्तार तेज़ है बट वो कुछ खतरनाक रूप धारण नहीं कर सकता है। तो इसलिए आपका एग्ज़ाम हंड्रेड वन परसेंट है कि सेवन मई को ही होगा। आप उसी के अकॉर्डिंग तैयारी करिए, बेहतर तैयारी करिए। मैं आपके साथ हूँ, हमेशा साथ हूँ, और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए।